Hello friends, good morning and welcome to Selection Classes. Selection Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज है 4 मार्च 2021 और आज के जितने भी मोस्ट CurrentAffairs के क्वेश्चन बनेंगे हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने सिलेक्शन क्लासेज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड्स, अगर आज के CurrentAffairs की आपको पीडीएफ फाइल भी चाहिए तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है at the rate Selection Classes, link description में है, डायरेक्टली आप वहां ज्वाइन होकर लिंक प्राप्त कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं आज के फर्स्ट CurrentAffairs की। आज का पहला CurrentAffairs का क्वेश्चन है, आर्कटिक क्षेत्र की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी रखने के लिए किस देश के द्वारा नया उपग्रह आर्कटिक एम लॉन्च किया गया है? तो किस देश ने जो आर्कटिक क्षेत्र है वहाँ की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी रखने के लिए उपग्रह लॉन्च किया है, वह देश कौन सा है? वह है रूस। ठीक है फ्रेंड्स, रूस ने हाल ही में ये लॉन्च किया है। अब चलिए इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखना, आर्कटिक एम आर्कटिक महाद्वीप अंटार्कटिका महाद्वीप पर होने वाली हलचल तथा अन्य क्षेत्र की जलवायु और पर्यावरण क्षेत्र की निगरानी रखने का काम करेगी तथा हर 15 से 30 मिनट में वहां की तस्वीरें भी भेजेगी। और यह कजाकिस्तान के बेकोनार कोस्कोड्रोम से लॉन्च की जाएगी। रसिया का कुछ हिस्सा भारत में आता है जिसे साइबेरिया कहते हैं, रसिया यानी रूस। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्वेश्चन में बात रूस की हुई है तो चलिए रूस के बारे में जानते हैं। तो रूस के बारे में देखते हैं। रूस की स्पेस एजेंसी का नाम है रोस कॉस्मोस एंड वहाँ की राजधानी है मास्को एंड रूस की मुद्रा है रूबल एंड रूस की संसद का नाम है ड्यूमा एंड वहाँ की जनसंख्या है 144.5 मिलियन। ठीक है, और रूस के प्रधानमंत्री है मिखाइल मिसु एंड रूस के राष्ट्रपति है वाला व्लादिमीर पुतिन। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले CurrentAffairs के क्वेश्चन की। अगला प्रश्न है, इंडियन इंडियन वीमेन्स लीग 2020-21 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? ठीक है, इंडियन वीमेन्स लीग की जो मेजबानी है वो कौन सा राज्य कर रहा है? वो कर रहा है उड़ीसा राज्य। ठीक है, अब जानते हैं इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट की। तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन यानी कि ए आई एफ एफ का संगठन है एक, जो भारत में फुटबॉल के खेलों का प्रबंधन करता है। अब ए आई एफ एफ की स्थापना हुई थी 23 जून उन्नीस सौ सैंतीस को। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष हैं प्रफुल्ल पटेल। ठीक है, मैं ए आई एफ एफ की बात कर रहा हूँ, इस संगठन की जो फुटबॉल के मैच संगठित करवाता है वो है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन। ठीक है, अब क्वेश्चन में बात उड़ीसा की हुई है तो उड़ीसा के बारे में जानते हैं।
उड़ीसा, इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1936 को। उड़ीसा का क्षेत्रफल है एक लाख पचपन हजार सात सौ सात वर्ग किलोमीटर। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के राज्यपाल है गणेश लाल। एंड उड़ीसा के मुख्य न्यायाधीश है एस मुरलीधर। एंड उड़ीसा में लोकसभा सीट है 21, उड़ीसा की राज्यसभा सीट है 10 और उड़ीसा की विधानसभा सीट है 146। एंड उड़ीसा के जो पड़ोसी राज्य हैं वो हैं पश्चिमी बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। ठीक है, उड़ीसा के लोक नृत्य हैं घूम सॉरी घमूरा नृत्य। घमूरा नृत्य वहाँ का बहुत ही पॉपुलर लोक नृत्य है। और उड़ीसा की राजकीय पशु हैं सांबर एंड राजकीय पक्षी हैं भारतीय रोलर। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतनी जानकारी आपको मिलती है उड़ीसा की। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले CurrentAffairs के क्वेश्चन की। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में तीसरा जन औषधि दिवस समारोह कब से शुरू हुआ है? तो हाल ही में जन औषधि दिवस समारोह वो 1 मार्च से शुरू हुआ है। ठीक है, 1 मार्च से ये 7 मार्च तक चलेगा। ठीक है, 1 मार्च से शुरू हुआ है और कहाँ तक चलेगा? 7 मार्च तक चलेगा जन औषधि दिवस समारोह है। अब ये मनाया क्यों जाता है, इसका क्या उद्देश्य है वो जानिए। इसका उद्देश्य ये है, जेनेरिक दवाओं के उपयोग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 7 मार्च को जन औषधि दिवस मनाया जाता है। और इसकी शुरुआत हुई थी 7 मार्च उन्नीस सॉरी दो हज़ार उन्नीस को, 7 मार्च 2019 को हुई थी। ये तीसरा जन औषधि दिवस मनाया जा रहा है। ठीक है, तीसरा मनाया गया, दो पहले मना चुका है, एक तो 2019 में, एक 2020 में और अब 2021 में कौन सा मना रहा है? तीसरा जन औषधि दिवस समारोह मनाया जा रहा है। चलिए बात करते हैं अगले CurrentAffairs के क्वेश्चन की। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो हाल में विश्व वन्य जीव वन्य जीव दिवस मनाया जाएगा 3 मार्च को। ठीक है, हाल में मनाया गया है 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये क्यों मनाया जाता है, क्या इसका उद्देश्य है वो जानिए। देखिए, 20 दिसंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपने अड़सठवें सत्रहवें अड़सठवें सत्र में 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस की घोषणा की थी। ठीक है, इसे थाईलैंड की ओर से विश्व के वन्य जीव और वनस्पतियों के बारे में जागरूकता बढ़ाने और जा, जागरूकता बढ़ाने और मनाने के लिए प्रस्तावित किया गया था। ठीक है, ये थी इसके उद्देश्य की बात। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके सामने है, मनप्रीत वोहरा को किस देश में भारत के उच्चायुक्त के उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? इंडियन हाई कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। तो कौन किस कौन से देश ने किया है? ऑस्ट्रेलिया ने किया है। ठीक है, मनप्रीत वोहरा को उच्चायुक्त के रूप में ऑस्ट्रेलिया ने नियुक्त किया है। अब इसके जानते हैं, मनीप्रीत वोहरा को ऑस्ट्रेलिया में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है और वर्तमान में वे मेक्सिको में भारत के राजदूत भी थे। ठीक है, अब बात क्वेश्चन में ऑस्ट्रेलिया की हुई है तो ऑस्ट्रेलिया के इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया वहाँ की राजधानी है केनब। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? केनब है। और करेंसी क्या है? डॉलर है। एंड ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री है स्कॉट मॉरिसन है। एंड ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या है 25 मिलियन। ठीक है, 24.99 मिलियन के लगभग 2018 के अनुसार। ठीक है, और संसद है संघीय संसद। ठीक है, कौन सी संसद है? संघीय संसद है ऑस्ट्रेलिया की। क्लियर है? चलिए बात करते हैं अगले CurrentAffairs के क्वेश्चन की। अगला प्रश्न आपके सामने है, पश्चिमी नौसेना कमान के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पश्चिमी नौसेना कमान के, पश्चिमी नौसेना कमान में, ठीक है, किसे नियुक्त किया गया है? तो वह है आर हरि कुमार। ठीक है, आर हरि कुमार को पश्चिमी नौसेना कमान का प्रमुख नियुक्त किया गया है। अब बात हो रही है हरि कुमार की, तो आप इनको तस्वीरों में देख रहे होंगे। अब अपन बात करते हैं अन्य सेनाओं के प्रमुखों की कि अन्य जो सेनाएं हैं उनके प्रमुख कौन हैं। तो चलिए फर्स्ट बात करते हैं अपन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सी डी एस, इसके प्रमुख है विपिन रावत। ठीक है, और नए उपसेना प्रमुख है चंडी प्रसाद मोहंती एंड वायुसेना के अध्यक्ष हैं आर के एस भदौरिया एंड नौसेना के अध्यक्ष हैं करमवीर सिंह एंड भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक है कृष्ण स्वामी नटराजन एंड राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के महानिदेशक है सुरजीत सिंह देसवाल एंड भारतीय Railway सुरक्षा बल, भारतीय Railway सुरक्षा बल यानी आरपीएफएस के महानिदेशक है अरुण कुमार एंड केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ के महानिदेशक है सुबोध कुमार एंड केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ के महानिदेशक है आनंद प्रकाश माहेश्वरी एंड सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के महानिदेशक है कुमार राजेश चंद्र। तो ये थे सेनाओं के प्रमुख। अगला क्वेश्चन है हमारा CurrentAffairs का, वो ये है कि 1 मार्च 2021 को, 1 मार्च 2021 को land ports authority of India यानी एलपीएआई ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो land ports authority of India ने अपना नौवां स्थापना दिवस मनाया है। ठीक है, अब जानते हैं इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट की।
इंपॉर्टेंट फैक्ट है Land Ports Authority of India, ठीक है, यानी कि एल पी ए आई ने अपना 1 मार्च 2021 को अपना नौवां स्थापना दिवस मनाया है, ठीक है। And Land Ports Authority of India या एल पी ए आई का वैधानिक निकाय है जो गृह मंत्रालय भारत सरकार ने भारत सरकार के अधीन काम करता है, ठीक है। यह भारत में सीमा अवसंरचना के निर्माण, उन्नयन, रखरखाव और प्रबंधन के लिए जिम्मेदार है। यह पूरे भारत की सीमाओं पर कई एकीकृत चेक पोस्ट का प्रबंध भी करता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात करते हैं Land Ports Authority of India की। इसकी स्थापना हुई थी 1 मार्च 2012 को और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इनके अध्यक्ष हैं आदित्य मिश्रा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी हमारी आज के CurrentAffairs की क्लास। फ्रेंड्स, अगर आप हमारा पहली बार वीडियो देख रहे हो CurrentAffairs का और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर देना, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये रही हमारी सिलेक्शन क्लासेज का आज का CurrentAffairs. वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।